Hello student, good morning, class 4th, Hindi 1st, 14th chapter, 4th lecture इसमें बेटा ये टिक दी करेक्ट है, आपको करेक्ट आंसर पे करेक्ट का टिक लगाना है तो दादा जी की टीम का क्या नाम था? तो इसमें हल्वे पे करेक्ट का टिक लगाईे दादा जी और दादी जी को कौन सा खेल पसंद था? हौकी, हौकी पे करेक्ट का टिक लगाईे बेटा दादा जी के पालतु कुत्ते का क्या नाम था? इसमें तूफान पे करेक्ट का टिक लगाईे अब इसमें आपको रिक्तिस्थान बरना है दादी जी साधारन लंबाई की यहाँ पे दुबली बरिये खेल के तनाव में अपनी मूच के बाल खिषते रहे यहाँ मूच फिल कीजिए तूफान को गेंद से खेलना बड़ा अच्छा लगता था यहाँ पे गेंद फिल कीजिए बेटा और यहाँ पे दादा जी और दादी जी ने अपने मित्रों को टीमों का उच्छा बढ़ाने के लिए बुलाए यहाँ पे उच्छा फिल कीजिए इस पे गोल फिल कीजिए दादा जी और दादी जी की टीमें एक दूसरे को हलाने के लिए गोल दागने की भरसक कोशिस कर रही थी अब किसने किस से कहा अगला कुश्चन है किसने किस से कहा मुकाबला बराबरी पर रहा दादा जी ने कहा किसी के पास एक और गेंद है क्या ये भी दादा जी ने ही कहा ठीक है अब आपका ये लेक्चर फिनिश अगला लेक्चर कल पढ़िएगा होमवर्क में आपको ये चैप्टर रेडिंग लगानी है और ये जो भी आज पढ़ाया ये बुक में फिल करना है थैंक यू क्लास